जय माता की सभी भक्तजनों को। देखिए, आज बात करेंगे कि गुरु होने के बाद भी आपकी साधना सफल क्यों नहीं हो पाती है, आप साधना में सफलता क्यों नहीं पाते हो, आप मंत्र जाप करने के बाद भी आपका कार्य क्यों नहीं निकल पाता है। तो ये उन लोगों के लिए है जो लोग धैर्य की जिनमें कमी होती है। क्या कारण रहता है और क्या एकदम से अगर आपने सवा महीना सेवा कर ली है तो क्या वो जो शक्ति की आप साधना कर रहे हो, आपने पहली पहली साधना करी, आपके अंदर इतनी नेगेटिविटी है, इतने आपने बुरे कर्म करके शक्तियों को गलत सलत रूप में चला करके किसी अन्य भगत के द्वारा बिगाड़ी गई शक्तियों को लेकर के जब कोई दूसरे भगत से हमारे सन्निधि में लगा लो या फिर अपने किसी भी गुरु के सन्निधि में लगा लो, आप साधना करते हो, पहली बार आपसे कर्म करवाया जा रहा है, भक्ति करवाई जा रही है, और उस भक्ति के करने के तुरंत बाद आप ये सोचते हो कि मुझे रिजल्ट मिले, फटाफट से मेरे सारे कार्य बनते रहें और मेरी साधनाएं सफल हो, मुझे आदेश होते रहें। और ज़्यादातर लोग ये चाहते हैं कि हमें सट्टे का नंबर शक्तियाँ देने लग जाए और हमारी साधना जो है वो हम तभी सफल मानेंगे कि जब हमारा उद्धार होने लग जाए। देखो भाई, जिनको सट्टे के नंबर लेने हैं वो सट्टे की साधना कहीं से भी ले सकते हैं। हम ना तो सट्टे वाली साधना किसी को सिखाते हैं और ना इस तरह की साधना हमारे पास है। हम तो केवल देवी देवताओं की भक्ति सिखाते हैं। अब आप लोगों को यही नहीं पता है कि भक्ति करनी है या हमें तांत्रिक बनना है या फिर हमें अघोरी बनना है या फिर हमें शमशान की सेवा करनी है। एक तरफ तो आप गृहस्थ में रह रहे हो, एक तरफ आपके बच्चों का भला मांग रहे हो कि बस मेरे बच्चों का भविष्य सुधर जाए, हमारे घर में बरकत आ जाए, हमारे घर में किसी प्रकार की कोई कमी ना हो, और दूसरी तरफ आप शक्तियां तांत्रिकों वाली चाहते हो कि जो मेरा बुरा करे उस वो तुरंत भस्म हो जाए, अगर मैं उसको चैलेंज दे दूँ तो मैं एक फूक भी मारूँ तो उसके घर के सारे कार्य बिगड़ जाए। तो अगर भाई तांत्रिकों वाले कार्य करने हैं तो तांत्रिक सिद्धियां करनी पड़ेंगी, और अगर भक्तों वाले कार्य, एक आम जो भक्ति करने वाला भगत है और उसके आप शिष्य बन रहे हो और भक्ति कर रहे हो, भक्ति में क्या होता है, भगवान आपको तभी देता है जब उसको लगता है कि आप इस लायक हो और आपकी भक्ति उस लेवल तक पहुंच गई है। आपके नकारात्मक जो विचार हैं, शरीर की नकारात्मकता जो है, अब नकारात्मकता के ऊपर भी मैं बात करूंगी। नकारात्मकता क्या होती है? बहुत लोगों ने नकारात्मकता की डेफिनेशन भूत प्रेत डाकिनी शाकनी को बना रखा है, जबकि ऐसा नहीं है। नकारात्मकता क्या होती है? गलत विचार, दूसरों के प्रति ईर्ष्या का भाव, किसी की कोठी अच्छी बन गई, किसी के पास बंगला है, गाड़ी है, उनको देखो वो कितने अच्छे से जीवन जीते हैं, वो अच्छे महंगे कपड़े पहनते हैं, अच्छे महंगे गहने वो औरत डाल रखी है, ये हमारे पास भी होना चाहिए। ये नकारात्मकता है। एक तरफ तो आप भगवान की भक्ति करते हो, दूसरी तरफ आपको भगवान पर विश्वास नहीं होता, अपने इष्ट पर विश्वास नहीं, और सबसे बड़ी बात तो आपको गुरु पर ही विश्वास नहीं।
आप क्या सोचते हो कि मैंने तो बस अभी चालीस दिन भक्ति कर ली है, मैं दस ग्यारह रुपये रख दूं अरदास के लिए और मेरा झट से काम हो जाए। ऐसा कुछ नहीं होता भाई। परमात्मा परीक्षा सबकी लेता है। अगर भक्ति करोगे, भक्ति का आधार ही दुख और परीक्षाएं होती हैं। अगर आप परीक्षाओं को पार करके, दुखों को पार करके चलोगे तो ही आप जीवन में कुछ कर सकते हो। कर्म कमाना पड़ता है। अगर आप कर्म कमाओगे, कर्म करोगे, भक्ति करोगे, भगवान के भरोसे सारी चीज़ें छोड़ोगे तो आपकी साधनाएं भी सफल होंगी, आपके कार्य भी बनेंगे। अब कुछ लोगों को ये लगता है, हमेशा उनके अंदर नकारात्मकता भरी रहती है। मैं फिर से नकारात्मकता के बारे में बात करूंगी कि उनको ये लगता है मुझे तो गुरु अच्छे नहीं मिले, मेरे तो शक्ति कार्य ही नहीं करती, मेरे तो भाग्य ही फूटे हुए हैं, मेरे को तो अच्छा गुरु का भी मिलता ही नहीं है। वो अपनी तरफ नहीं देखते। जिन जो भी इंसान जिसको भी ये लगता है कि गुरु होने के बाद भी मैं साधना कर रहा हूँ और मेरे को सफलता नहीं मिलती या फिर मेरे को गुरु अच्छे नहीं मिले, वो एक पल अपने अंदर ये देखे, अपनी भक्ति को परखे। रात को सोते वक्त आप दस मिनट स्वयं को दीजिए, खुद को दीजिए, खुद को देखिए, परखिए, समझिए। क्या जब हम मंत्र जाप कर रहे थे, जब हम जोत जगा करके भक्ति में बैठे थे, उस वक्त जब मंत्र जाप चल रहा था, क्या हमने अपने इष्ट के अंदर, इष्ट के ऊपर संपूर्ण विश्वास किया? नहीं। उस वक्त भी बच्चों के लिए भोजन बनाना है, हमारा कार्य चल जाए, बस माता मेरा तो ये कार्य बन जाए, आपके मन में विचार चल रहे थे, आप पूरी तरह से ध्यान नहीं लगा रहे थे उस वक्त भी। और जब विचार सांसारिक हैं तो आप परमात्मा से कैसे जुड़ सकते हो और पहली साधना में आपको कैसे सब कुछ मिल सकता है? साधना करने के बाद आपको निरंतर अपने गुरु मंत्र का, इष्ट मंत्र का जाप करते रहना पड़ता है। और वो परमात्मा प्रभु की इच्छा होती है, जब उनकी इच्छा होती है, जब उनको लगता है कि आप इस चीज़ में सफल हो रहे हो, आप एक सोना बन गए हो, क्योंकि जब सोने को आकार दिया जाता है उसको अग्नि में पूरा तपाया जाता है, लाल करके जब उसको लोहे की हथौड़ी से पीट के तब वो गहने लायक कहलाता है। नहीं तो एक ईंट को कोई अपना श्रृंगार में शामिल नहीं कर सकता। एक सोने का टुकड़ा है ना, वो बेच करके आप उससे धन जरूर कमा सकते हो, परंतु उसको अपने श्रृंगार में वो आपको शोभा नहीं दे सकता। शोभा कब देगा? जब उसको अग्नि में तपाया जाएगा, कूट छेद करके आकार दिया जाएगा, किसी कुंडल का, किसी बाली का, किसी नथली का, किसी कंगन का, तब जाकर वो आपकी शोभा बढ़ाता है, तब जाकर के वो आपकी सुंदरता में चार चांद लगाता है। और वो ही तपन आपको अपने अंदर लेकर के आनी है, तभी आप सफलता पाओगे, तभी आपको साधना में सफलता मिलेगी, तभी देवी देवता आपका कार्य निकालने में सक्षम होंगे। कुछ लोग तो इतने नेगेटिव विचारों के होते हैं, उनको ये ही नहीं पता होता है कि हमने भक्ति क्यों करी। बस होड़ में एक दूसरे की रीस कर लेते हैं, एक दूसरे की देखा देखी, मुझे भी गुरु धारण करना है, मुझे भी गुरु धारण करना है।
भाई गुरु धारण करना एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है, हम बार बार बोलते हैं। गुरु धारण करके गुरु नियम से चलो, एक दो साल अपने गुरु को दो, खुद को दो, स्वयं को दो। आप हर समय हर पल छोटी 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 गलतियां करते रहते हो। जब गुरु धारण कर लेते हो तो गुरु पे विश्वास करो, अपनी शक्ति पे विश्वास करो, परंतु वहाँ पर भी आपका मन डामाडोल रहता है, विचलित रहता है। आपने, अब मैं बात करूँगी कि आपने संकल्प ले लिया कि मेरा ये कार्य निकलना चाहिए, ग्यारह रुपये की अरदास लगा दी और आपने कहा कि मैं इक्यावन हज़ार या इक्कीस हज़ार मंत्र जाप करूँगा या करूँगी इस चीज़ के लिए, ठीक है। और उसके बाद आपने उस मंत्र का जाप शुरू कर दिया कार्य निकलवाने के लिए, परंतु क्या हुआ कि मंत्र जाप भी आप कर चुके हो, आपका कार्य नहीं निकला। फिर आप दोष दोगे गुरु मंत्र को, अपनी शक्ति को, और सबसे बड़ा दोष तो गुरु को ही देते हो आप लोग। पर आप ये सोचो, क्या मंत्र जाप करते वक्त आपका पूरा ध्यान मंत्र पर था? क्या मंत्र जाप करते वक्त, संकल्प पूरा करते वक्त आपने पूरा ध्यान अपने इष्ट पर लगाया? क्या आपको विश्वास था उस मंत्र के जाप पर? नहीं, आपने सिर्फ कार्य संपन्न किया। अगर आपने ग्यारह माला नित्य का जाप उठाया तो आपने लगातार बैठकर ग्यारह माला नहीं करी। तीन चार मालाओं के बाद आपको उबासी आने लगी, नींद आने लगी और आपको वो कार्य बोझ लगने लगा। तो कहाँ से आपका कार्य निकलता है? नहीं निकलेगा। इस चीज़ को ध्यान में रख करके, सारी बातों को समझ करके तभी सिद्धि करो, तभी साधना करो और थोड़ा अपने आप को वक्त दो, थोड़ा अपनी शक्ति को वक्त दो। क्योंकि जब तक आप ये अपनी जो साधना करी है, अपने इष्ट को वक्त नहीं दोगे, आपको सोचने समझने का, परखने का, तो इस प्रकार के लोग जीवन में कभी सफलता पा नहीं सकते। अपने गुरु महाराज पर विश्वास करो, अपनी विद्या पर विश्वास करो, तभी जाके आपको सफलता मिलती है। आशा करते हैं आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। अच्छी लगे तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना। सभी को जी जय माता।